आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question हमारे पास यह है कि एक reversible reaction के लिए delta G naught forward reaction के लिए negative है, तो बताना है बैकवर्ड रिएक्शन के लिए क्या होगा। तो मान लो रिएक्टेंट से हमारे पास क्या बना, प्रोडक्ट, और reversible reaction है तो प्रोडक्ट से रिएक्टेंट भी फॉर्म हो रहे होंगे। तो इसके लिए मान लो ये हमारी forward reaction हो गई और ये हमारी बैकवर्ड रिएक्शन हो गई, इनके लिए रेट कांस्टेंट लिख लिया मैंने। तो अगर हम बात करें DeltaG की, तो DeltaG होता है हमारे पास क्या, माइनस में N F E naught cell होता है। और अगर हम बात करें आर टी के टर्म्स में, तो आर टी के टर्म्स में DeltaG नॉट को कैसे लिखेंगे, तो केपी के टर्म्स में क्या लिखेंगे, minus R T L N K P. तो केपी फॉरवर्ड के लिए हमारे पास क्या है, माइनस में R T L N K F. तो बेसिकली फॉरवर्ड के लिए DeltaG क्या है, negative. तो बैकवर्ड के लिए अगर reversible reaction है तो reversible reaction के लिए हमें पता है DeltaG क्या होता है, जीरो। भाई DeltaG ये तो हो गया फॉरवर्ड के लिए, और reversible reaction के लिए DeltaG जीरो, तो बैकवर्ड रिएक्शन के लिए DeltaG क्या होगा, ऑटोमेटिकली पॉजिटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि भाई delta G for overall reaction क्या होगा, जीरो, पॉजिटिव negative जीरो। तो आंसर क्या हो गया हमारा, पॉजिटिव आंसर बिल्कुल ठीक हो गया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।